तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द बुक रीडर में और आज के दिन हम लोग पढ़ेंगे doga की curfew comic, जो वो doga की पहली COMIC है, इसके अंदर doga का origin बताया। तो आइए शुरू करते हैं। curfew वह समस्याओं को हल नहीं करता, उन्हें जड़ से उखाड़ देता है। इन आंखों ने देखा है इंसान और इंसानियत क्या विमत्स्य रूप, घृणा और दरिंदगी का नंगा नाच, कुत्तों की तरह नोचे जाते इंसानों के जिस्म। और अब कानून तोड़कर मैं करूंगा कानून की हिफाजत, बनाऊंगा खुद का अपना कानून, जो अंधा नहीं होगा, जो अंधा नहीं होगा। दर्द का ऐसा तूफान था उसके सीने में जो ज्वालामुखी बनकर फूटा। आइए शुरू करते। चंबल। उन दिनों छिड़ा था जबरदस्त दस्यु निवारण अभियान। बीहड़ के डाकुओं की तलाश में पुलिस ने चप्पे चप्पे पर फैला रखा था अपना जाल, पर बीहड़ में दस्युओं की तलाश का काम ऐसा था जैसे भूसे में से ढूंढना किसी सुई का। तूफान की तरह उड़ा आ रहा था दस्युओं का वह दल। दस्यु सरदार डाकू हलकान सिंह के नेतृत्व में। हलकान हो, हलकान हो, हलकान हो, हलकान हिंद, हा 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 हा। बीहड़ का शहंशाह था हलकान सिंह। हलकान हो, हलकान हो, हलकान हो। बीहड़ की तंग गलियों का बादशाह। थकड़ थकड़ थकड़। डाकुओं का क्या भरोसा, कभी भी टूट पड़े गांव पर। डाकू, अरे डाकू, डाकू, हलकान आया रे। गांव में घुसकर गदर मचा दिया डाकुओं ने और तबाही मचा कर चल पड़ा बीहड़ों का शहंशाह हलकान। हा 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 हा। पर गांव से निकल भी न पाए थे वो। उनका स्वागत किया मौत के शोलों ने। बड़ा जबरदस्त जाल फैला रखा था पुलिस ने। बुरी तरह फंस गया था हलकान दस्यु गिरोह। धुआंधार धूम धड़ाम करके निकल भाग रहा था दस्यु राज। अकेला ही बचा सका दस्युराज हलकान सिंह। इसी पल उछले पड़ा वो। उआ उआ। चौंक पड़ा सिर उठाकर शैतान ने। बच्चा, अरे बच्चा। मस्तक पर पड़ी केवल कुछ सलवटें। कूड़े के ढेर पर कौन इसे फेंक गया? उआ उआ। सोच क्या रहा है हलकान सिंह, पुलिस चप्पे चप्पे पर फैली हुई है, पकड़ा जाएगा तू। तुझे यह बच्चा ही बचा सकता है। सचमुच बचा सकता है मुझे? कचरे का डिब्बा झपट कर उठा लिया उसने बच्चे को। और तभी घेर लिया पुलिस पार्टी ने। हलकान सिंह हथियार फेंक, आत्मा समर्पण कर दे। रिवॉल्वर निकालकर सटा दिया उसने उस मासूम के माथे पर। उआ उआ, इंस्पेक्टर रिवॉल्वर फेंक दो अपने, नहीं तो इस बच्चे को खत्म कर दूंगा मैं। हथियार तो नहीं फेंका किसी ने, किंतु बेबस तो हो ही गए थे वो। उआ, अबे चुप हो जा, क्या उआ उआ लगा रखा है।
देखते ही देखते घोड़े पर चढ़ बैठा हलकान सिंह और दौड़ा दिया घोड़ा उसने पुलिस की आंखों में धूल चटाने के लिए। हा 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 हा, हलकान को पकड़ना नहीं आसान। बच्चे उसके लिए किस्मत वाला साबित हुआ। और यह बात हलकान भी भली भांति समझ गया था। वाह बेटा, तू तो नसीब बनकर आया हलकान का, पर है तो तू कचरे का पेटी ही ना, यानी हराम की औलाद। लेकिन इस बात से अब हलकान सिंह को कोई फर्क नहीं पड़ता था। चल पड़ा रहे यहाँ, एक ही पल जाएगा जैसे गली में कुत्ते पलते हैं, आवारा कुत्ते। अब मुझे तो अपना गैंग बनाना है दोबारा, जो साला तबाह हो गया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।